नमस्कार साथियों, मैं prabhat walia आप सभी का स्वागत करता हूं। आज हमारी क्लास नंबर ग्यारह, जिसमें हम लोग question आंसर के बारे में चर्चा कर रहे हैं। question आंसर का मतलब है कि जो रीट में संभावित प्रश्न है उनका जिक्र चल रहा है, और ये हमारा may be chapter number second के आगे वाले प्रश्न चल रहे हैं। हमने हर सेशन में दस प्रश्नों का सेशन रखा था। पहले रीट तय डेट पर होने वाली थी, अब रीट आगे चली गई है। तो आगे चली गई तो वैसी ही बातें उसी प्रकार से हम धीरे धीरे चलते रहेंगे। जी हाँ दोस्तों, देखो, अपने लक्ष्य के लिए जोशीले और जनूनी बनिए, विश्वास रखिए, परिश्रम का फल सफलता ही होती है। दोस्तों, आपके अंदर अपने लक्ष्य के प्रति जुनून होना चाहिए, कोशिश होना चाहिए, और वास्तव में परिश्रम का फल और अपने आप पर विश्वास का फल सफलता ही होता है। आपको निश्चित सफलता मिलेगी। जी हाँ दोस्तों, आगे बढ़ते हैं और हमारी जो सूचना तकनीकी की बुक आ रही है उसके बारे में भी आपको थोड़ा सा बता देते हैं। आप राजस्थान के किसी भी बुक स्टोर पर इस बुक को खरीद सकते हैं, और अगर आपको सूचना तकनीकी का कोर्स चाहिए तो लिंक उसका डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप वहां से कोर्स भी खरीद सकते हैं। कोर्स कंप्लीट हो गया है, केवल अब हम उसमें question आंसर का सेशन जब आपकी एग्जाम डेट आ जाएगी तब लाइव लेकर आएंगे। ठीक है मेरी बात। तो चलिए आज के दिन का पहला प्रश्न ये रहा आपकी स्क्रीन पर। फटाफट से मन में आंसर सोच लीजिए, फिर हम इसके बारे में चर्चा करने की कोशिश करेंगे। कोई व्यक्ति अपनी स्वयं की व्यक्तिगत वेबसाइट बनाते हैं जिसे वेब ब्लॉग्स या फिर ब्लॉग्स कहा जाता है। आंसर क्या होगा इसका? एक नंबर होगा। यानी अगर कोई भी व्यक्ति अपने बारे में डेली कुछ अपडेट देना चाहता है तो वो ब्लॉग बनाकर उस पर लिख देता है। ब्लॉग की फैसिलिटी गूगल भी देता है, और आप चाहो तो ट्विटर की सहायता से भी अपने ब्लॉग्स बना सकते हो। प्रैक्टिकली ट्विटर को हम माइक्रो ब्लॉगिंग साइट के नाम से भी जानते हैं। सर्च इंजन एक प्रकार की वेबसाइट होते हैं जहां पर हम कोई भी जानकारी या मैं कहूं कोई भी सूचना सर्च कर सकते हैं। और कुछ सर्च इंजन में एक गूगल सबसे फेमस सर्च इंजन है। इसके अलावा हम आस्क मी का भी यूज करते हैं, बिंग सर्च इंजन का भी यूज करते हैं, और एक सर्च इंजन एल्टा विस्टा का भी हम लोग क्या करते हैं, यूज करते हैं। ऐसी वेबसाइट जहां पर हम सोशल मीडिया से संबंधित काम करते हैं उन्हें हम सोशल नेटवर्क साइट कहते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर पहला नाम फेसबुक का है, जिसे सबसे ज्यादा सोशल मीडिया नेटवर्क के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। इसी कंपनी का यानी फेसबुक की जो पेरेंट कंपनी है वो मेटा है, और फेसबुक या मेटा का ही एक और प्रोडक्ट है जिसे अपन कहते हैं इंस्टाग्राम। ये रील्स वगैरह के लिए, फोटोज के लिए सबसे ज्यादा फेमस प्लेटफॉर्म के रूप में यूज किया जाता है। तो प्रश्न का आंसर क्या होगा? तो आप बता देंगे कि सर प्रश्न का आंसर एक नंबर होगा। आगे बढ़ते हैं प्रश्न संख्या 22 पर। इंटरनेट का उपयोग क्या है? What is या आर यूज ऑफ इंटरनेट? बताओ, क्या हम कम्युनिकेशन के लिए इंटरनेट का यूज कर सकते हैं क्या? यस सर। कम्युनिकेशन का मतलब क्या होता है? हमारा ए सेंडर है और हमारा बी रिसीवर है, इस तक डेटा या सूचना का कोई भी आदान या प्रदान करना कम्युनिकेशन कहलाता है। दूसरा, इंफॉर्मेशन रिट्रीवल, मतलब इंफॉर्मेशन अपन ने कहीं पर कुछ भेजा, उसका प्रत्युत्तर हमारे पास आया, उसका जवाब हमारे पास आया, इसे इंफॉर्मेशन रिट्रीवल बोलते हैं। इंटरनेट बैंकिंग मतलब इसे हम क्या कहते हैं? ऑनलाइन बैंकिंग। हम इसमें बैंक बंद होने के बाद भी ट्रांजैक्शन कर सकते हैं और ऑनलाइन ट्रांजैक्शन करने के लिए हम लोग यूपीआई का यूज करते हैं। यूपीआई का मतलब क्या होता है? यूनिफाइड, और पी का मतलब क्या होता है? पेमेंट, और आई का मतलब क्या होता है? इंटरफेस। तो यूपीआई को क्या बोलते हैं? यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस के नाम से जानते हैं। ठीक है मेरी बात। और इसका मतलब डी हो जाएगा ऊपर दिए गए सभी, all of the above are the use of service of internet. अब सुनो, अगर आप वास्तव में ये कहो तो ये सूचना तकनीकी के सामाजिक प्रभाव भी है। क्या है? सूचना तकनीकी के सामाजिक प्रभाव भी है। सामाजिक प्रभाव की सिंपल परिभाषा ये होती है कि हम सामाजिक प्राणी इसका क्या यूज करते हैं, उसे ही सामाजिक प्रभाव कहते हैं। तो हम समाज में रहते हैं, सामाजिक प्राणी हैं, हम इसका क्या यूज कर रहे हैं, तो आप इसके अंदर डाल सकते हो, कह सकते हो। आगे बढ़ते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। निम्न में से किसकी नेटवर्क ट्रांसमिशन रेंज सबसे कम है? दोस्तों एक बात बताऊं आपको, मैं एक प्रश्न पूछूं आपसे कि हम यहां से कहीं बाहर जा रहे हैं, मतलब मैं चल रहा हूं और मेरे हाथ में 20 किलो का एक थैला थमा दिया और मेरे हाथ में 50 किलो के दोनों साइड एक एक बैग दे दिए। पहली बात तो मैं 50 किलो लेकर चल ही नहीं पाऊंगा, 20 किलो लेकर तो थोड़ी कोशिश करूंगा, 10 किलो लेकर उससे ज्यादा कोशिश, खाली मेरे हिसाब से चल पाऊंगा। इसका मतलब जैसे जैसे आपकी सिग्नल स्ट्रेंथ बढ़ती जाएगी वैसे वैसे आपकी चलने की गति क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। अरे आपने कई बार सांप देखे हैं चल रहे हैं, वो कुछ जीव जंतु खा लेते हैं, फिर बिल्कुल ऐसे होले होले धीरे धीरे चलते हैं। इसका मतलब सिंपल भाषा में हुआ कि जैसे वेट बढ़ेगा वैसे वैसे आपकी स्पीड कम हो जाएगी। तो यहां पर सबसे तेज सिग्नल को कैरी करने वाला है इंफ्रारेड, और इंफ्रारेड कम दूरी तक ही सिग्नल को ले जा सकता है। ठीक है मेरी बात। तो आप कहेंगे कि सबसे कम दूरी तक सिग्नल को ले जाने में रेंज में तो इसकी होती है। ब्लूटूथ भी कम रेंज वाला है। ब्लूटूथ एक प्रकार का क्या होता है, अगर सिंपल भाषा में कहें पेन होता है, पर्सनल एरिया नेटवर्क। वाईफाई एक प्रकार का लैन हो सकता है, वाईमैक्स एक प्रकार का मैन हो सकता है। क्योंकि वाईफाई नॉर्मल हम देखते हैं काफी ज्यादा दूरी तक पकड़ जाता है, और अगर मैं बात करूं वाईमैक्स की तो आप कह सकते हो एक टावर का जो सिस्टम होता है वाईमैक्स की तरह होता है, मतलब वाईफाई से बड़ा होता है, उसे हम क्या कहते हैं, वाई मैक्स के नाम से जानते हैं। चलिए अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर। क्या कह रहा है प्रश्न, पढ़िए और बात कीजिए। इलेक्ट्रॉनिक सॉफ्टवेयर, सेंसर और नेटवर्क कनेक्टिविटी के साथ एम्बेडेड भौतिक वस्तुओं का नेटवर्क जो ऑब्जेक्ट को क्लाउड पर डेटा एकत्रित और एक्सचेंज करने में सक्षम बनाता है। दोस्तों आजकल हम कार में सेंसर का यूज करते हैं। सेंसर क्या होता है कि आपकी गाड़ी कितनी स्पीड से चल रही है वो आपके मोबाइल से आप मॉनिटर कर सकते हो। आपकी गाड़ी को कितने से ज्यादा किलोमीटर चलने नहीं देना है ये भी आप मॉनिटर कर सकते हो। घर पे लोक लगा सकते हो, आपकी खेत की मिट्टी कैसे उसकी जांच कर सकते हो। उसकी एक नई टेक्नोलॉजी है जिसे हम आईओटी के नाम से जानते हैं। आई का मतलब क्या होता है, तो आप कहेंगे सर आई का मतलब होता है इंटरनेट, ओ का मतलब क्या होता है ऑफ, टी का मतलब क्या होता है थिंग्स। तो आईओटी को बोलते हैं इंटरनेट ऑफ थिंग्स। ठीक है मेरी बात, सीधा सा आंसर इसका हो जाएगा एक नंबर। दोस्तों सुनो, मुझे बताओ हमारे कंप्यूटर में, हमारे कंप्यूटर की जनरल बात कर रहा हूं, पहले प्रश्न पढ़ते हैं फिर बात करेंगे। ट्रेस ईमेल फोल्डर क्या है? वह जगह जहां आप आने वाले ईमेल संग्रहित करते हैं। जहां आने वाले ईमेल संग्रहित होते हैं उस जगह को हम क्या कहते हैं, इनबॉक्स कहते हैं। वह जगह जहां हटाए गए ईमेल संग्रहित किए जाते हैं, जहां हटाए गए ईमेल होते हैं ना, उसे ट्रेस कहते हैं। रिसाइकिल बिन की तरह काम करता है। एक जीमेल का ट्रेस थर्टी डेज तक काम करता है। इस लाइन का मतलब क्या हुआ, आपने किसी ईमेल को डिलीट किया और आपको लगता है कि वो ईमेल कोई भी काम का नहीं है तो ऑटोमेटिक तीस दिन बाद तो ट्रेस से भी हट जाता है। आपको लगता है कि वो आपके कोई यूजफुल है तो आप तीस दिन से पहले उसे रिस्टोर कर लो, वरना बाद में आप उसे रिस्टोर नहीं कर पाओगे। एक वेब आधारित चैट सेवा नहीं है। चैट सेवा की अगर आप बात करो तो टेलीग्राम एक चैट सेवा है जहां पे आप चैट कर सकते हो, व्हाट्सएप एक चैट सेवा है, फेसबुक मैसेंजर, ये सब चैट सेवा है। वह जगह हम आउटगोइंग ईमेल अस्थायी रूप से, अस्थायी का कोई मामला नहीं होता है, केवल और केवल आउटगोइंग ईमेल कहां पर रहते हैं, सेंट बॉक्स में रहते हैं। कौन से में रहते हैं? सेंट बॉक्स में आपके ये वाले ईमेल रहते हैं। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, संचार नेटवर्क चैनल की क्षमता प्रति सेकंड में संचित करने को क्या कहा जाता है? दोस्तों अब प्रति सेकंड जो डेटा ट्रांसफर की रेट है उसे हम उस चैनल की बैंडविड्थ के नाम से जानते हैं। किस नाम जानते हैं? बैंडविड्थ। आंसर सिंपल सा क्या होगा? ए। फ्रीक्वेंसी क्या होता है? उस नेटवर्क की रेंज कितनी है, कितनी दूर तक वो जा सकता है। हिंदी में इसे कहते हैं आवृत्ति। क्या कहते हैं? आवृत्ति कहते हैं। ठीक है मेरी बात। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, इनमें से कौन सा सॉफ्टवेयर का उदाहरण नहीं है? आपको पता है कि कौन सा सॉफ्टवेयर का, एमएस वर्ड एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, एंटीवायरस एक यूटिलिटी सॉफ्टवेयर होता है, स्कैनर एक प्रकार का हार्डवेयर होता है। और हमें पूछा है इनमें से कौन सा सॉफ्टवेयर का उदाहरण नहीं है, तो सीधा आंसर सी आ जाएगा। गूगल क्रोम एक प्रकार का सॉफ्टवेयर है, मतलब गूगल क्रोम आपका एक वेब ब्राउजर होता है। ठीक है, यहां तक आगे बढ़ जाए। चलिए, निम्न में से कौन सा ई गवर्नेंस सेवाओं के रूप में माना जा सकता है? ई गवर्नेंस सेवाओं में देखो, इंटरनेट की सेवा की बात करें, इंटरनेट की सेवा की बात करें तो टी शर्ट प्रिंटिंग इंटरनेट की तो सेवा नहीं है, कार ड्राइविंग इंटरनेट की सेवा तो नहीं है, लेकिन ड्राइविंग लाइसेंस इंटरनेट की सर्विस है, सब्जियां खरीदना भी इंटरनेट की सर्विस है। लेकिन भाई यहां पर क्या लिखा है? ई गवर्नेंस। भाई ड्राइविंग लाइसेंस सरकारी डिपार्टमेंट के थ्रू बनता है, सब्जी कोई सरकारी दुकान से खरीदते हैं क्या? नहीं, हम लाइसेंस सरकारी सिस्टम के थ्रू बनाते हैं। इसका मतलब साधारण भाषा में सरकारी सिस्टम के थ्रू क्या बनता है? ड्राइविंग लाइसेंस बनाया जाता है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, निम्न में से कौन से नेविगेशन के लिए उपयोग में किया जाता है जिसे आप अपना फोन वायरलेस प्रदाता के माध्यम से आपके स्थान से ट्रांसफर करने के लिए उपयोग कर सकते हैं? बताओ। अरे भाई सबको पता है मोबाइल में जीपीएस होता है, ग्लोबल, अगला वर्ड कौन सा है? पोजिशनिंग।
सिस्टम मतलब क्या होता है? जीपीएस, ठीक है मेरी बात। रेडियो फ्रीक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन, ब्लूटूथ सब लोग जानते हैं, फाइबर ऑप्टिकल ये एक प्रकार की क्या है? केबल है। जीपीएस लोकेशन वगैरह को ट्रेस करने के लिए, जानने के लिए हम लोग जीपीएस का यूज करते हैं, ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम। हाँ, ये I R, I F I D क्या होता है, आर एफ आई डी क्या होता है? ये आजकल हम वस्तुओं को ट्रैक करने के लिए रेडियो फ्रिक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन यूज कर रहे हैं। ब्लूटूथ मोबाइल के साथ इस्तेमाल होता है। लास्ट ओटीपी, ओटीपी ऑनलाइन लेन देन के लिए अतिरिक्त सुरक्षा सुविधाओं में से एक रूप में उपयोग किया जाता है। ओटीपी का फुल फॉर्म क्या है? वन टाइम पासवर्ड। सीधा सीधा आंसर कितने नंबर है? तीन नंबर। आज के लिए इस सेशन में दोस्तों इतना ही। अगर आप हमारा कोर्स लेना चाहते हैं तो तीन सौ रुपए में पूरा आईटी का कोर्स आपको मिल जाएगा। लिंक उसका डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहां से आप पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं। आज के इस छोटे से सेशन में इतना ही, मिलते हैं अगली क्लास में अच्छी क्लास, अच्छे सेशन, अच्छे वीडियो के साथ। Thank you.